दो पूर्प पूर किंधि लिशे कोशलि इस में इस जाह ना कि उसेएप में वंडती हैं वह मिज्ट दिक के कि लिए थाक हो दुछ फॉस्ट मुटेड घंट यहीं कि इसे स्थे यहां पर आप ज्यान से देखोगे तो electricity का flow कुछ इस तरीके से हो रहा है, यह भी हम बेटरी की direction को बदल दे तो current का flow भी बदल जाएगा, यहां पर बलब तो दोनों ही case में जब रहा है, लेकिन बदला हुआ सिर्प electricity के flow करनेगा, तो क्या हम electricity के बदलाव को कहीं पे काम में ले सकते हैं, जी बिल्कुल ले सकते हैं, पर इससे पहले हम समझ लेते हैं, मेगनेट की कुछ properties के बारे में, यह है permanent magnet, इसको permanent magnet क्यों बोलते हैं, क्योंकि इसका जो magnetic field होता है, 24 hour available रहता है, और एक direct सामें aligned रहता है, हमको अच्छे से पता है कि magnet के opposite pole एक दूसरे को attract करते है और same pole एक दूसरे को repel रते हैं, यदि हम इस magnet को spin करवाएं, और इसके पास में यदि किसी दूसरी permanent magnet को set कर दे, तो जब दोनों magnet के north और south pole एक दूसरे के सामने आ जाएंगे, तो यह perfectly aligned हो जाएंगे एक प्रेमी जोडे की तरह है, लेकिन हम इंगी बीक में villain बनके उतर जा पर क्या ऐसा possible है, motor तो बहुत fast rotate करती है, तो हम बार बार magnet नहीं बदल सकते, इसके लिए हम एक बहर रूपिय को बिठा देते हैं, जो कभी भी अपना gender बदल लेता है, और इस बहर रूपिय को बोलते है temporary magnet, यदि हम किसी iron के road पर wire को इस तरीके से लप्रेट कर उसमें supply दे तो यह है एक magnet की तरह काम करेगा, और इसमें भी north और south pole generate होंगे, लेकिन इस magnet की खास बात यह है, कि यदि हम इस बेतरी की direction बदलते हैं, तो current की direction के साथ में इसके pole की direction भी बदल जाएगी कुछ इस तरीके से, यदि इस rotating magnet की जगे इस temporary magnet को रखकर supply देंगे, तो इसमें pole career ह और जैसे ही side-ally magnet के साथ में यह align होगी, तो हम इसकी supply बदल कर north को south और south को north बना देंगे, महान scientist Nikola Tesla ने ही AC motor की close की थी, इन्होंने ही सबसे पहले दुनिया को rotating magnetic field के बारे में बताया, यहां पर मैं इसके बारे में बहुत ज़्यादा कुछ explain नहीं कर पाऊंगा, इसलिए आ यहां पर 4000 गंटों से भी ज्यादा की content library available है, link वीडियो की description में दिया हुए, वहां से आप Kukoo FM को download कर सकते हो, इसके लावा fast 250 users को, मेरा coupon code LDA50 use करने पर 50% discount मिल जाएगा, और एक साल की cost 399 से 199 rupees हो जाएगी, जब temporary magnet इस position पर होगी, तो फिर से वही situation create हो जाएगी, same pole retail और opposite attack करेंगे, बस हमने motor का almost circuit प्यार कर लिया, यदि हम side में एक और magnet set कर दे, इसको strong बनाने के लिए, तो दोनों magnet मिलकर काम करेगी, और beach वाली temporary magnet को strong magnetic field provide करवाईगी, rotate करने के लिए, लेकिन motor में side में दो strong permanent magnet रखी होती है, और beach में इस iron road की जड़े, copper wire की loop बनाए जाते ह और इस तरीके से loop rotate करने लग जाएगा, लेकिन loop की supply बदलना possible नहीं है, इसलिए यहाँ पर एक device use में ली जाती है, जिसको बोलते हैं commutator, commutator coil के दोनों side से connected रहता है, और beach में से separate रहता है कुछ इस तरीके से, और commutator को supply करता है versus, versus commutator की body पर touch रहते हैं, और जब commutator rotate कर करनों में आ जाते हैं, तो उस ताइम दोनों तरफ के brush commutator पर अपनी side बदल लेते हैं, जब brushes commutator की side में touch होते हैं, तो current कुछ इस तरीके से flow करता है, और जैसे ही brush की side बदलती है, तो current की direction ऐसे flow करने लग जाती है, इस तरीके से commutator current की direction बदलकर temporary magnet के pole बदलता रहता है, यहाँ पर एक situation और करियर्ट होती है, जब brush दोनों side के beach की position में होता है, और commutator की दोनों side में touch रहता है, इस condition में current दोनों side से ही flow होता है, और कुछ हिसा brush का हवा में रहता है, जो दोनों ही side को touch नहीं करता है, तो current air के through brush से commutator में जाता है, इसलिए गर में grinder mixer को आप चला क करेगा, तो electromagnet कुछ इस तरीके से rotate करेगी, जैसे बरस अगले segment पर आएगा, तो यह वाला loop off हो जाएगा, और यह वाला own हो जाएगा, इस तरीके से commutator loops की direction बदलता जाएगा, और R में से rotate करेगा, electric motor में बहु सारे loop होते हैं, और जितने loop होंगे, उतने ही segment में commutator divide होता जाएगा, एक तरीके से हम कह सकते हैं कि commutator जो motor की winding होती है, उसकी mirror image होता है, लेकिन motor में इन loop की अंदर बहु सारे wire होते हैं कुछ इस तरीके से, जिनको हम winding बोलते हैं, बहु सारे wire इसलिए होते हैं, ताकि यह सभी मिलकर strong magnetic field generate कर सके, और जितना magnetic field strong होगा, उतनी ही motor fast rotate कर जो rotate कर रही है, उनको इस टेटर बोलते हैं, जो rotate कर रहा है, उनको rotor बोलते हैं, जिन पर आर्मेचर winding लगी रहती है, इन winding के setup को body में set करके motor की designing कर दी रहती है, यह है एक DC motor है, जो motor बेटरी से operate करती है, वह है DC motor ही होती है, दोस्तों, description में कुको FM का link दिया हूँ है, निको भी बहु सारे motor होती है, जिनके बारे में आप चैनल पर वीजिट करके उनके बारे में समझ सकते हो, थैंक्यो